Hello my dear students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं आपकी अपनी प्रज्ञा गुप्ता लेकर आ गई हूँ फिर से महान व्यक्तित्व पुस्तक का एक और नया पाठ जिसका नाम है मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद का नाम आपने कभी ना कभी सुना होगा, ज़रूर सुना होगा, क्योंकि ये हिंदी साहित्य के सबसे ज़्यादा पढ़े और जाने जाने वाले एक साहित्यकार और लेखक हैं। मुंशी प्रेमचंद चाहे भारत की दुर्दशा हो, चाहे नारी शिक्षा हो, ग्रामीण क्षेत्रों की जो समस्याएं हैं उन पर एक विशिष्ट साहित्य जो लिखा है वो मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया है। तो आज हम मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो आप बच्चों के लिए तो इनके साहित्य में बहुत ही मज़ेदार कुछ कहानियाँ भी हैं, तो आप बस इनको सर्च करिए और कुछ मज़ेदार कहानियाँ भी पढ़ते चलिए। आज हम पढ़ने वाले हैं उनका जीवन परिचय, कैसे थे वो, क्यों महान व्यक्तित्व में हमने उन्हें शामिल किया है, क्या किया था उन्होंने, कैसा जीवन था उनका, इन सारी चीज़ों पर आज हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में। तो मुझे भरोसा है कि आप सब एकदम तैयार होंगे सुनने के लिए और बहुत ही इंटरेस्ट के साथ आज इस पाठ को सुनेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। मुंशी प्रेमचंद का असली नाम धनपत राय था। तो सबसे पहली पंक्ति ही बहुत महत्वपूर्ण है कि साहित्य में हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा कवि या लेखक, वास्तविक नाम उनका क्या है और वो किस नाम से साहित्य रचना किया करते थे। तो मुंशी प्रेमचंद का पूरा का पूरा जो साहित्य है वो आपको प्रेमचंद के नाम से ही मिलेगा, लेकिन उनका वास्तविक नाम धनपत राय था, ठीक है। उनका जन्म सन 1880 में वाराणसी के, वाराणसी जिले के लमही नामक ग्राम में हुआ था। वाराणसी जिले में एक लमही नाम का गांव है, वहां पर उनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम अजायब राय और माता का नाम आनंदी देवी था। अजायब राय डाक खाने में क्लर्क थे, यानी इनके जो पिता थे वो डाक खाना यानी कि जो पोस्टल डिपार्टमेंट होता है, पोस्ट ऑफिस जिसे आप कहते हो, उसमें क्लरिकल पोस्ट पर थे। वहाँ क्लर्क जो होती है एक पोस्ट, वहाँ पर कार्यरत थे और केवल 20 रुपए मासिक वेतन पाते थे। आपको आश्चर्य होगा कि 20 रुपए एक, इस समय तो अगर हम मार्केट में जाएं तो एक 20 रुपए का हम चिप्स का पैकेट लेके फटाफट से 2 मिनट में उसको कब ख़त्म कर देते हैं पता नहीं चलता। लेकिन ये बात कब की है? 1880, यानी कि 1880, यानी बहुत साल पहले। उस समय तक इस 20 रुपए की जो कीमत थी ये बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। और उसमें पूरा घर भी चल जाया करता था, कुछ थोड़ी बहुत सेविंग भी हो जाती थी, सारे घर के जो रूटीन के काम है लगभग वो भी हो जाया करते थे। तो इसको हम कहते हैं कि पैसे की मूल्य है ना, पैसे का जो मूल्य होता है 20 रुपए की आज आपके ज़माने में कोई खास अहमियत नहीं है, लेकिन उस समय 20 रुपए घर चलाने के लिए भी बहुत होते थे, ठीक है। और जैसे अब आज के जो 500 है, ये आने वाले और समय में ये इसकी 10-20 रुपए जैसी कीमत रह जाएगी, है ना। तो ये समय के साथ साथ पैसे का ये चलता रहता है इस तरीके का।
घर की आर्थिक स्थिति सामान्य थी। सामान्य यानी ना तो बहुत ये मतलब गरीबी रेखा में हम इनको कह सकते हैं और ना ही बहुत हाईली थे। धनपत राय को गांव के पास एक मौलवी साहब, मौलवी साहब यानी जो मुस्लिम गुरु होते हैं उन्हें मौलवी जी कहा जाता है, मौलवी साहब के मदरसे में उर्दू फारसी पढ़ने के लिए भेजा गया। तो मदरसा जो होता है ज़्यादातर वो मुस्लिम बच्चों के लिए होता है। वहाँ पर जैसे कि स्कूल्स होते हैं वैसे उनका स्कूल होता है, उनके शिक्षक होते हैं, उर्दू फारसी जो उनकी प्रमुख भाषाएं हैं वो उन्हें वहाँ पर पढ़ाई जाती हैं। ठीक है, तो अब इनके घर के पास मदरसा था तो इनको उन्हीं मौलवी जी के यहाँ पर किस लिए भेजा गया, उर्दू फारसी पढ़ने के लिए भेजा गया। जब प्रेमचंद आठ वर्ष के थे तभी उनकी माता का देहांत हो गया। एक आठ वर्ष की आयु किसी बच्चे के लिए बहुत ही कम होती है, है ना। आठ साल का बच्चा तो आ, कुछ ज़्यादा समझता ही नहीं है, लेकिन उस उम्र में ही इनकी माता का देहांत हो गया, यानी माँ के प्यार से ये वंचित हो गए। पिता ने दूसरा विवाह कर लिया। ठीक है, अब दूसरा विवाह पहले उस समय आ, मतलब माता के शांत होने के बाद बच्चे इतने छोटे हैं तो परिवार की कुछ आवश्यकताएं होती हैं, तो परिवार जब कहता है कि भाई अब आने वाले समय में एक जीवन साथी की आपको भी ज़रूरत है, बच्चे भी छोटे हैं, तो दूसरा विवाह कर लिया गया इनके पिता के द्वारा। प्रेमचंद का नाम हाई स्कूल में लिखाया गया। ठीक है, अब उनका क्लास जैसे बढ़ी तो थोड़ा बड़े स्कूल में उनका नाम लिखवाया गया। पिता का तबादला, तबादला का मतलब होता है स्थानांतरण, है ना। स्थानांतरण यानी जिसे आप कहते हैं ट्रांसफर, एक जगह से दूसरी जगह होता रहता था। उनके जो पिता थे वो डाक विभाग में थे, जैसा कि अभी हमने पढ़ा, तो वो दो तीन साल में उनका ट्रांसफर यहाँ वहाँ होता रहता था। इससे प्रेमचंद को नई नई जगह तो देखने मिलती थी, पर जमकर पढ़ाई लिखाई करने के लिए समय नहीं मिल पाता था। अब सीधी सी बात है भाई, अगर बार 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 ट्रांसफ़र होगा तो अगर हम उसको पॉजिटिवली लें तो एक नई जगह एक्सप्लोर करने का मौका मिल रहा है, नए फ्रेंड्स, नया पास पड़ोस, नया स्कूल, नए टीचर, ऐसा माहौल मिलता था। लेकिन अगर हम एक स्टूडेंट की नज़र से देखें तो क्या होता है, जब जैसे तैसे तो बच्चा कहीं किसी स्कूल में एडजस्ट होता है, लेकिन जैसे ही उसका नया किसी स्कूल में पापा का ट्रांसफ़र हो गया तो फिर से नए स्कूल, नए फ्रेंड्स, नए टीचर, तो वो अडॉप्ट करने में उसको एक आध साल का समय लग जाता है, है ना। तो नई नई जगह में तो मज़ा आता था उनको, लेकिन जो पढ़ने लिखने का प्रॉपर टाइम था, है ना, वो उनको कम मिलता था। ठीक है, जब वे तेरह वर्ष के थे तो उनके पिता का तबादला गोरखपुर में हो गया, जो कि उत्तर प्रदेश में है। अब वे वहां से कहाँ शिफ्ट हो गए, गोरखपुर में शिफ्ट हो गए। तब उनका परिचय एक पुस्तक विक्रेता, विक्रेता का अर्थ होता है सेलर जिसे आप कहते हैं, ठीक है, तो सेलर मतलब कि विक्रेता, मतलब किसी चीज को बेचने वाला से समझिए आप।
बेचने वाला, ठीक है। एक होता है क्रेता, क्रेता यानी होता है खरीदार और विक्रेता यानी होता है आ, से, सेलर। वहां उनका परिचय एक पुस्तक विक्रेता से हो गया, भाई हल्की फुल्की दोस्ती हो गई उनके साथ। संपर्क बढ़ने से, संपर्क यानी मेलजोल बढ़ने से प्रेमचंद नियमित रूप से, नियमित यानी रेगुलरली, रोज, नियमित रूप से उसकी दुकान पर जाने लगे। दुकान से प्रेमचंद पढ़ने के लिए किस्से कहानी की कुछ पुस्तकें ले आते थे कि भाई आज मैं ये वाली पुस्तक ले जा रहा हूँ, ये पढ़ के तुम्हें कल वापस दे दूंगा। फिर वो वाली ख़त्म कर ली, दूसरी ले ली कि अब भाई आज मैं ये वाली ले जा रहा हूँ, इसको पढ़ के ख़त्म कर लूँगा। यानी कि कहीं ना कहीं उनको पुस्तकें मिलने के कारण उनकी पढ़ने में जो रुचि थी वो वहाँ पर बढ़ने लगी। इस इस प्रकार वे पुस्तकें पढ़ने लगे और अध्ययन के प्रति उनकी रुचि बढ़ गई। जैसे कि हम अब जैसे आप बच्चे हैं, अगर आप रोज़ कोई ना कोई एक किताब ले लें कि चलो आज मैं इस किताब की कहानियाँ पढ़ता हूँ, तो आप एक समय के बाद दो तीन दिन बाद जब आप पढ़ेंगे ना, तो तीसरे दिन चौथे दिन आपको अपने आप एक एक्साइटमेंट होगा कि मैंने आज का नहीं पढ़ा, आज पता नहीं कौन सी वाली कहानी आने वाली है, हो सकता है आज ये कहानी हो। तो ऐसे पढ़ने का इंटरेस्ट बढ़ता जाता है। तो यहाँ पर भी क्या हुआ, जैसे जैसे वो पुस्तकें अपने मित्र की दुकान से लेकर आते तो उनका पढ़ने में इंटरेस्ट बढ़ने लगा। उन्होंने उर्दू के श्रेष्ठ उपन्यासकारों की लगभग वे सभी पुस्तकें पढ़ डाली जो उस दुकान में उपलब्ध थी। हमने अभी पिछले कुछ दो तीन मिनट पहले ही पढ़ा था कि वे मदरसे में उर्दू पढ़ने जाते थे, तो वो उर्दू उनको पढ़ना लिखना आता था। तो उर्दू के जो श्रेष्ठ उपन्यासकार, जैसे हिंदी के श्रेष्ठ उपन्यासकार हैं, वैसे ही उर्दू साहित्य के भी कुछ उपन्यासकार हैं। तो वहाँ के जो सबसे अच्छे उपन्यासकार थे उनकी लगभग सभी पुस्तकें जो उस दुकान में उपलब्ध थीं, जितने भी नॉवेल्स थे वहाँ पर, वो सब उनने पढ़ डाले। इसी समय पुराना के उर्दू अनुवाद और तिलिस्म होशरुबा के कई भाग भी उन्होंने पढ़ डाले। ठीक है, जो अपने हिंदी पुराण हैं उनके जो उर्दू में अनुवाद किए गए हैं वो भी पढ़ डाले। साथ ही साथ तिलिस्म होशरुबा करके भी एक उपन्यास था, तिलिस्मी मतलब थोड़ा सा सस्पेंसिव टाइप का, वो भी उन्होंने पढ़ डाला। कथा शिल्प में पूरी तरह उनका मन डूब चुका था। कथा शिल्प यानी कथा का मतलब होता है कहानी, तो कहानी और शिल्प यानी होता है किसी चीज को बनाना। तो कहानियां बनाना, कैसे किस्से लिखे जाएं, कैसे कहानियां लिखी जाएं, कैसे उसमें इंटरेस्ट डाला जाए, तो ये सारी चीज़ों से अब वो भली भांति परिचित हो गए थे। तो कथा शिल्प में उनका मन पूरी तरह डूब चुका था, उन्हें कहानी पढ़ने में सुनने में इंटरेस्ट आने लगा था। ठीक है, और इस प्रकार उनकी जिंदगी का रास्ता भी बदल रहा था। यानी धीरे धीरे कब वो इस लेखन के प्रति उनका इंटरेस्ट जाग गया, शायद उन्हें खुद भी पता ना चला हो। इस पढ़ते पढ़ते वो लेखन की तरफ भी चले गए। कैसे चले गए हम आगे देखते हैं। जब प्रेमचंद केवल पंद्रह वर्ष के थे, यानी सिर्फ फिफ्टीन ईयर की एज थी, लगभग आपकी एज के आसपास, और कक्षा नौ में पढ़ते थे, तभी उनके पिता ने उनका विवाह कर दिया। अब आप सोचेंगे कि पंद्रह साल के बच्चे का विवाह, तो हम बात कर रहे हैं 1880 की, ठीक है, उनके जन्म के मतलब उस समय की। तो अगर वो पंद्रह साल के होंगे तो 1895 के समथिंग मान लीजिए, है ना। तो 1895 के समथिंग ये जो ईयर था उस समय ये सब चीज़ें काफ़ी कॉमन थी, क्योंकि यही कुरीतियाँ तो आगे चल के प्रेमचंद ने दूर की थी। तो उनका खुद का विवाह स्वयं का पंद्रह साल में कर दिया गया। यानी जो बच्चा अपने ना भविष्य के बारे में पता है, ना उसे ये पता कि मुझे आगे क्या करना है, क्या मेरा जीवन होगा, कैसी मेरी पढ़ाई, आगे मुझे क्या पढ़ना है, उस एज में जब ये सब सोचने का समय था उस समय उनका विवाह कर दिया गया। उनकी इच्छा थी कि वे एमए पास करके वकील बने। एमए मतलब मास्टर ऑफ करके। तो अब वो एमए जो वकील बनना है तो फिर लॉ वगैरह में वो आगे पढ़ाई करना चाहते थे, वकील बनना चाहते थे। परंतु विवाह के एक वर्ष बाद ही उनके पिता का, जो कि डाक विभाग में कार्यरत थे, उनका स्वर्गवास हो गया। अब क्या हुआ होगा स्थिति, पिता के देहांत के कारण इन पर जिम्मेदारियां आ गई होंगी परिवार की, है ना। फिर तो परिवार का पूरा का पूरा भार प्रेमचंद के कंधों पर आ पड़ा। यानी परिवार की जो जिम्मेदारियां थी, माता का देहांत तो आठ साल के थे तब हो गया, और अब पिता का भी हो गया। यानी आठ साल की उम्र में माता का और लगभग पंद्रह साल की उम्र में, पंद्रह से सोलह साल की उम्र में पिता का देहांत होना, यानी पत्नी की, परिवार की और परिवार में जो अन्य सदस्य थे उन सब की जिम्मेदारी किस पर आ गई, प्रेमचंद पर आ गई। प्रेमचंद ने इस विषम परिस्थिति में भी हार नहीं मानी। जो हम महान व्यक्तित्व पढ़ते हैं ना, उनकी एक सबसे खासियत ये होती है कि वो बहुत विषम परिस्थिति से आगे बढ़े होते हैं, लेकिन उनसे वो लड़े होते हैं, उनसे हार नहीं मानी होती। अगर वो उनसे हार मान लेते तो वो आम व्यक्ति होते, लेकिन वो उनसे लड़े, उनसे जूझते हुए आगे बढ़े, इसीलिए वो महान व्यक्तित्व में शामिल होते हैं। और अपनी पढ़ाई भी जारी रखी, यानी ये नहीं कि अब पिताजी का देहांत हो गया, कोई काम करना है तो सबसे पहले पढ़ाई छोड़ दो, तो पढ़ाई को वो कंटिन्यू करते रहे। वे अपने गांव से पाँच मील दूर यानी पाँच किलोमीटर दूर वाराणसी के क्वींस कॉलेज में पढ़ने जाते थे। ये शब्द क्या लिखा है, क्वींस कॉलेज लिखा हुआ है। तो वहां पर ये पढ़ाई करने के लिए जाया करते थे। वहां से दो ट्यूशन पढ़ाकर वे लौटते, यानी पढ़ने भी जाते और साथ ही साथ पैसों की अर्निंग के लिए क्या करते थे, दो बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाया करते थे और वहां से ट्यूशन पढ़ाकर लौटते थे। उन्हें पाँच रुपए मिलते थे। बीस रुपए में उनके परिवार का खर्च चल जाता था, हमने अभी कुछ देर पहले पढ़ा। और अब इन्हें ट्यूशन से कितने रुपए मिलते थे, पाँच रुपए, तो जो शायद एक व्यक्ति के लिए काफ़ी होते थे।
इसी से उनका घर और पढ़ाई का खर्च चलता था। कैसे चलता था, कैसे उस समय खर्चे थे, तो उस समय चीज़ों के मूल्य भी काफ़ी कम हुआ करते थे, तो पाँच रुपए की वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती थी। मैट्रिक परीक्षा में वे द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण हुए। मैट्रिक यानी टेंथ क्लास में द्वितीय श्रेणी यानी सेकंड क्लास में सेकंड डिवीज़न वो पास हो गए। अतः क्वींस कॉलेज में प्रवेश लेने का इरादा छोड़ दिया, क्योंकि क्वींस कॉलेज में केवल प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण छात्रों की ही फीस माफ़ की जाती थी। क्वींस कॉलेज में तो ये पढ़ना चाहते थे, लेकिन क्वींस कॉलेज का एक रूल था कि जो लोग फर्स्ट डिवीज़न पास होते हैं उनकी फ़ीस माफ़ कर दी जाती थी। जैसे अगर आजकल आप देखें तो स्कॉलरशिप या कंपटीशन एग्जाम्स में जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं, उसी तरीके से आप इसको समझ सकते हैं कि क्वींस कॉलेज बहुत अच्छा कॉलेज था ना, वेल मेंटेन्ड कॉलेज था, लेकिन उसका एक रूल था कि जो फर्स्ट डिवीज़न पास लोग होते थे उनकी फ़ीस माफ़ हो जाती थी। लेकिन अभी इनका कौन सा डिवीज़न आया, सेकेंड डिवीज़न आया, तो अब इनकी तो फीस लगने वाली थी वहाँ पर, तो इन्होंने शायद फीस की अधिकता होने के कारण क्वींस कॉलेज में जाने का डिसीज़न छोड़ दिया। बहुत मन तो था इनका वहाँ पढ़ने का, लेकिन फीस ज़्यादा होने के कारण इन्होंने वहाँ पढ़ना का ख्याल अपने दिमाग से निकाल दिया। अर्थाभाव के कारण, अर्थाभाव दो शब्दों से मिलकर बना है, अर्थ और अभाव। क्या क्या, ये देखिए, अर्थ प्लस अभाव। क्या होता है अर्थाभाव? अर्थ का मतलब होता है रुपया पैसा और अभाव मतलब होता है कमी। तो अर्थाभाव यानी पैसों की कमी के कारण एक दिन प्रेमचंद अपनी गणित की पुस्तक बेचने के लिए एक दुकान पर गए। संयोग से वहीं एक छोटे से स्कूल के हेडमास्टर यानी प्रधान अध्यापक से उनकी उसी दुकान पर भेंट हो गई। भेंट हो गई यानी कि वहां पर वो उनसे मिल गए। हेडमास्टर जी जब प्रेमचंद की दीन दशा देखी, हेडमास्टर जी ने देखा जब प्रेमचंद की दीन दशा की घर का खर्च चलाने के लिए पैसों की कमी के कारण ये अपनी पुस्तकें बेच रहे हैं, तो जब उनने ये दशा देखी तो उन्हें प्रेमचंद्र पर बड़ी दया आई और उन्होंने 18 रुपए मासिक वेतन पर अपने स्कूल का उन्हें अध्यापक बना दिया। यानी अब प्रेमचंद जो भी फिलहाल पाँच रुपए कमा रहे थे, अब उनको अठारह रुपए मिलने लगे। किस काम के? एक स्कूल में जो हेडमास्टर सर उनको मिले थे, उन्होंने अपने ही स्कूल में उन्हें शिक्षक की नौकरी दे दी। अब वो वहाँ पर पढ़ाने जाने लगे। कितना वेतन मिल रहा था? अठारह रुपये। तो पाँच रुपये में घर चला रहे थे, तो अठारह रुपये तो फिर भी ठीक है, है ना। नौकरी पाकर उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई। निश्चित रूप से पाँच रुपए से सीधा अठारह रुपए की जॉब उनको मिल गई थी, तो प्रसन्नता होनी तो बनती है। वाराणसी से लगभग साठ किलोमीटर दूर, सिक्सटी किलोमीटर दूर चुनार जाकर उन्होंने अपना कार्यभार संभाल लिया। यानी घर से अपने साठ किलोमीटर दूर जाके उन्होंने वो जॉब ज्वाइन वहां पर कर ली।
प्रेमचंद प्रेमचंद अपना सारा समय अध्ययन में व्यतीत करते थे, क्योंकि पढ़ना शौक था, ठीक है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा जो टाइम मिलता था वो खुद की सेल्फ रीडिंग में वो लगाते थे। यहाँ पर बात हम कर रहे हैं अध्ययन की। एक होता है अध्यापन, अध्यापन यानी पढ़ाना, अध्ययन यानी स्वयं पढ़ना। तो वो खुद पढ़ता है जो व्यक्ति, वो दूसरों को भी पढ़ा सकता है। तो यहाँ पर अभी फिलहाल वो अपना पूरा समय किसको दे रहे थे, खुद अपने अध्ययन में, ताकि वो अपना नॉलेज बढ़ा सकें। कुछ समय बाद क्वींस कॉलेज वाराणसी के अंग्रेजी के जो प्रधान अध्यापक बेकन साहब ने कृपा करके प्रेमचंद को सरकारी स्कूल का अध्यापक बना दिया। अभी वो हेडमास्टर जी ने उनको अपने स्कूल में बनाया था, लेकिन क्वींस कॉलेज के जो बेकन साहब थे उन्होंने कृपा करके, मतलब उनकी स्थिति को देखकर या प्रसन्न होकर, स्थिति कुछ भी हो सकती है, उसको देखकर प्रेमचंद को सरकारी स्कूल का अध्यापक बना दिया, यानी वो गवर्नमेंट टीचर बन गए। अनेक विद्यालयों में अध्यापन कार्य करने के बाद वे डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स हो गए। अरे वाह, देखिए प्रतिभा होती है जो ऐसे ऐसे हमें आगे की तरफ लेकर जाती है कि वो पहले तो खुद अध्ययन करते थे, फिर अध्ययन से वो अध्यापन करने लगे, है ना, अध्यापक बन गए। और गवर्नमेंट जॉब करने के बाद वो जैसे जैसे उन्होंने अपने आप को प्रूफ करते गए तो वो डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स बन गए, यानी कि स्कूलों को चेक करने के लिए जाने लगे, मतलब मॉनिटरिंग का काम करने लगे, है ना। इस समय तक वे उर्दू में कहानियां लिखना आरंभ कर चुके थे। जो बहुत पढ़ते हैं उनके पास शब्दों का भंडार हो जाता है, और फिर उस भंडार वाले शब्दों को पिरोना कैसे है वो इन्होंने पुस्तकें पढ़ पढ़ के सीख लिया था। तो अब ये क्या करने लगे, उर्दू में कहानियां लिखने लगे। उनकी रचनाएं ज़माना पत्रिका में प्रकाशित होने लगी। एक ज़माना नाम का पत्र था, समाचार पत्र कह सकते हैं या एक वीकली मैगजीन टाइप की कह सकते हैं, उसमें ज़माना एक पत्र था, उस पत्र का नाम था, उसमें इनकी कहानियाँ जो थी वो प्रकाशित होने लगी, मतलब छपकर आने लगी। उन्होंने इंटर और बीए की परीक्षाएं भी पास कर ली थी। सरकारी सेवा के नियमों का पालन प्रेमचंद बड़ी निष्ठा से करते थे। चूँकि बहुत सेल्फ डिसिप्लिन्ड व्यक्ति थे तो जाहिर सी बात है नियमों का पालन तो करते ही थे। तो वो क्या सरकारी जो भी नियमों का पालन था वो बहुत निष्ठा से किया करते थे, रूल्स को बहुत अच्छे से फॉलो करते थे। जब वे दौरे पर जाते तो भोजन आदि की व्यवस्था स्वयं करते। दौरे पर मतलब जब स्कूल चेकिंग वगैरह के लिए जब वो अपने टूर पर निकलते तो वो अपने व्यवस्था, भोजन आदि की व्यवस्था स्वयं करते। ये नहीं कि अब भाई मैं जहाँ जा रहा हूँ वहाँ पर वो लोग करें तो उनका काम है वो करना, जबकि नहीं, वो अपने भोजन की व्यवस्था स्वयं करते और अध्यापकों की किसी भी प्रकार की सेवा स्वीकार नहीं करते थे। मतलब जो खुद के लिए जो भी चीज़ों की आवश्यकता होती थी वे उसका अरेंजमेंट खुद करते थे, किसी अन्य को उसके लिए परेशान नहीं करते थे।
अपने क्षेत्र के अध्यापकों के बीच भी वे बहुत लोकप्रिय थे, यानी और दूसरे जो टीचर्स थे वो भी इनसे इंस्पायर होते थे, तो उन सब के बीच में भी वे बहुत ज़्यादा लोकप्रिय मतलब कि पॉपुलर हो गए थे। जब देश में आज़ादी की लड़ाई शुरू हुई तो हिंदी के कवियों और लेखकों पर भी स्वतंत्रता आंदोलन का प्रभाव पड़ा। यानी जब हमारी आज़ादी की लड़ाइयाँ शुरू हुई, देश को स्वतंत्र होने के लिए जज्बा जागा जब लोगों का, तब उस समय इन लोगों पर, कवि और लेखकों पर भी स्वतंत्रता आंदोलन का प्रभाव पड़ा। उनकी रचनाओं में देश प्रेम की भावना व्यक्त होने लगी। देखिए, युद्ध जो है उसमें लोग कई तरह से लड़ते हैं। कुछ सरहद पर जाकर लड़ते हैं, कुछ अपने घर में अपने विचारों से लड़ते हैं, कुछ योजना बनाकर लड़ते हैं, कुछ कलम से लड़ते हैं। तो ये जो कलम से लड़ने वाले लोग थे वो ये लोग थे। ये सरहद पर लड़ने नहीं गए थे, लेकिन इन्होंने क्या काम संभाला, अपनी कविता के माध्यम से, अपनी लेखों के माध्यम से, यानी अपनी कलम के माध्यम से लोगों में जज्बा जुनून जगाने का प्रयास किया। वहीं अपने जहाँ जिस जगह पर थे वहीं पर रहकर लोगों को उत्साहित करने का, जोश जगाने का, हिम्मत न हारने के संदेश इन्होंने देने के कार्य करे। तो लोग जब जिस समय सरहदों पर लड़ रहे थे, ये अपनी कलम की ताकत से देश को आज़ाद कराने की कोशिश कर रहे। तो हर व्यक्ति का योगदान अलग अलग था, ठीक है। तो अब इन लोगों की जो रचनाएं होती थी उस समय, उसमें कौन सी भावना आ गई, देश प्रेम की भावना जागृत होने लगी। प्रेमचंद ने भी देश प्रेम की कहानियां लिखी। प्रेमचंद की ज़्यादातर कविताएं आपको नहीं मिलेंगी, तो प्रेमचंद की कहानियां आपको मिलेंगी। ये अंग्रेज़ों की अन्यायपूर्ण नीतियों के विरुद्ध भी लिखा करते थे, यानी उस समय जो ब्रिटिशर्स हमारे भारतीयों पर जो अन्याय करते थे, अत्याचार करते थे, उसके बारे में भी ये खुलकर लिखा करते थे। प्रेमचंद की इस प्रकार की जो कहानियां हैं उनका संग्रह सोजे वतन नाम से सन 1909 में प्रकाशित हुआ था। सोजे वतन जो इनकी देश प्रेम की जो कहानियां हैं उनका संग्रह है। उनकी ये रचनाएं नवाब राय के नाम से छपती थी। वास्तविक नाम धनपत राय। हिंदी साहित्य में प्रेमचंद और उर्दू साहित्य में जो ये लिखा करते थे वहां पर इनका नाम क्या था, नवाब राय के नाम से लिखा करते थे ये, है ना, एक ही व्यक्ति जिसका तीसरा नाम हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। सोजे वतन ने सरकार का ध्यान आकृष्ट किया और लेखक का पता लगाने में छह महीने लग गए। यानी गवर्नमेंट ने जब उस पर नज़र डाली कि भाई कोई एक ऐसा है जो अंग्रेज़ों के बारे में भी लिख रहा है, तो लेकिन उस राइटर का पता लगा, क्योंकि उस समय इतना कोई मीडिया का चलन नहीं था और ये सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा ऐसा नहीं था कि किसी भी चीज़ का पता तुरंत लगाया जा सके। तो लेख जब सरकार की नज़र इनकी सोजे वतन पर पड़ी, लेकिन वास्तविक लेखक का पता लगाने में उनको छः महीने का समय लग गया।
अंत में हमीरपुर के जिला अधिकारी ने उन्हें अपने कार्यालय में बुलाया। जब प्रेमचंद जिला अधिकारी के सामने पहुंचे तो उन्होंने देखा कि उनकी पुस्तक, जिला अधिकारी यानी कलेक्टर, उस समय भी ये सारी पोस्ट हुआ करती थी, तो कलेक्टर की ऑफिस टेबल पर इनकी सोजे वतन जिला अधिकारी के सामने रखी हुई है। यानी वहाँ पर अपनी पुस्तक को उनके सामने की टेबल पर रखा देखकर इन्होंने अब क्या सोचा वो देखते हैं। पूछने पर उन्होंने स्वीकार कर लिया कि यह पुस्तक उनकी ही लिखी हुई है। क्यों ऐसा डाउट हुआ होगा? क्योंकि पुस्तक लिखी थी नवाब राय के नाम से, उस समय ये प्रेमचंद या धनपत राय के नाम से प्रसिद्ध हो रहे होंगे, तो ये कंफ्यूजन हुआ होगा। उन्हें केवल चेतावनी देकर छोड़ दिया गया और सोझे वतन की सभी प्रतियां जब्त कर ली गईं। भाई अब समझ में आया आपको, क्योंकि इन्होंने इसमें अंग्रेज़ों के खिलाफ लिखा था, अंग्रेज़ों की नीतियों के विरुद्ध लिखा था, तो गवर्नमेंट ने इनको कि भाई आप सरकार के विरुद्ध कैसे लिख सकते हैं, चूँकि उस समय ब्रिटिशर्स का ही शासन था, तो वो अपने विरुद्ध लिखी बात कैसे बर्दाश्त कर लेते। तो उन्होंने क्या किया, जो सोझे वतन की जो जितनी भी पुस्तकें थीं उन सब की प्रतियां जब्त कर ली, मतलब लॉक कर दी, सील लॉक कर दी कि अब वो किसी को पढ़ने नहीं मिलेंगी, मार्केट में अब वो बेचने हेतु नहीं जाएंगी। ठीक है, तो सभी प्रतियां यानी एडिशन जो होते हैं ना, एडिशन मैगजीन के, वो सारे के सारे जब्त कर लिए, अपने पास रख लिए। इस समय तक प्रेम प्रेमचंद उर्दू के सम्मानित लेखक बन चुके थे। इस घटना के बाद अब वो प्रेमचंद के नाम से लिखने लगे, यानी यहाँ तक उन्होंने अभी नवाब राय के नाम से लिख रहे थे, लेकिन अब इस घटना के बाद से उन्होंने प्रेमचंद के नाम से लिखना शुरू कर दिया। अब लिखा लिखना शुरू किया, लेकिन क्या लिखा वो देखिए। प्रेमचंद सामाजिक कुरीतियों के बारे में, सामाजिक कुरीतियाँ क्या होती हैं, जो उस समय जैसे बाल विवाह चलता था जो इनका खुद का हुआ था, या फिर अछूतों के बारे में लिखना, अछूतोद्धार के बारे में लिखना, छुआछूत के बारे में लिखना, जो गांव में होने वाली वास्तविक समस्याएं हैं उनके बारे में लिखना, कुरीतियाँ यानी जो बुरे रिवाज चल रहे हैं जिनका कोई लॉजिक नहीं है, बस चल रहे हैं इसलिए सब निभा रहे हैं, विरोध करने की ताकत किसी में नहीं है इसीलिए बस एक पीढ़ी निभा रही है, फिर दूसरी भी निभा रही है, तीसरी भी निभा रही है, क्योंकि विरोध की ताकत नहीं थी। तो इन्होंने उसके विषय में क्या किया, उन कुरीतियों के बारे में लिखना शुरू किया। अर्थहीन रूढ़ियाँ, ऐसे रीति रिवाज जिनका कोई लॉजिक नहीं है, बस बड़े मान रहे थे वो करते थे इसीलिए हम कर रहे हैं, ऐसे जो रिवाज इनके समय में थे उनके बारे में लिखना शुरू किया। साथ ही साथ परंपराओं और अंधविश्वासों का भी विरोध करते थे। परंपराओं का पालन करना अच्छी बात है, लेकिन उनका लॉजिक जानना तो जरूरी है ना, या फिर बस हमारे दादा ऐसा किया करते थे इसीलिए हम ऐसा किया करते हैं, ना हमें उसका लॉजिक पता ना उन्हें उसका लॉजिक पता था, तो वो तो बात गलत है। आज के समय में जब हम विज्ञान की दुनिया में हैं, हर एक चीज़ का लॉजिक हमें पता होना चाहिए, ऐसा है तो क्यों है, ऐसा करना है तो क्यों करना है, क्योंकि दुनिया में समय कोई भी हो बिना लॉजिक के कोई चीज़ नहीं बनी। चाहे चरण स्पर्श करना हो, तिलक लगाना हो, कोई भी हवन पूजन हो, कोई भी किसी भी प्रकार का कार्य हो, उसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण ज़रूर होता है।
तो यहाँ पर प्रेमचंद ने किस चीज़ का विरोध किया? ऐसी चीज़ों का जिसका वैज्ञानिक कारण का पता लगाए बिना बस लोग भेड़ चाल में उसको फॉलो करते जा रहे थे। और साथ ही साथ इन्होंने अंधविश्वासों का विरोध किया। अंधविश्वास क्या होते हैं जानते ना? अच्छी ओ अब अब ये पता नहीं ये वाला जो मैं पढ़ा रही हूँ ये आपको समझ में आएगा कि नहीं। तो इस तरीके की जो सोच होती है, अब मैं जब आ रही हूँ कहीं तो मुझे छींक आ गई तो अब मैं नहीं जाऊँगी भाई, अब मुझे छींक आ गई थी पता नहीं कुछ मेरे साथ हादसा ना हो जाए। जबकि अगर सोचा जाए तो ये छींकना तो एक सामान्य प्रक्रिया है। अगर इसका वैज्ञानिक कारण हम देखें तो श्वसन तंत्र में किसी धूल के कण को जमा होने के कारण ये छींक हमको आती है। तो क्या इसका आ, किसी अच्छे शुभ और अशुभ से लेन, लेना देना होगा? मैं तो बिल्कुल नहीं मानती और मुझे लगता है आप भी शायद ये सब नहीं मानते होंगे। तो अंधविश्वासों का, इस तरीके की बातों का ये विरोध किया करते थे, वो काली बिल्ली रास्ता काट गई वाली चीज़, तो ये सब चीज़ें मैं तो नहीं मानती हूँ और यहाँ पर प्रेमचंद जी भी इन सबको नहीं माना करते थे, तो वो भी इनका क्या करते थे, विरोध किया करते थे। इन्होंने बाल विवाह के विरोध में और विधवा विवाह के पक्ष में अपनी आवाज़ बुलंद की। बाल विवाह मतलब जो इनका स्वयं भुगता हुआ था कि उस बचपन में जब बच्चा अपनी भविष्य के बारे में सोच रहा है, अपनी क्या बनना है, कैसे वो प्रगति करेगा, किस फील्ड में जाएगा, वो सोचने के दिन में उसका विवाह कर दिया जाए जहां उसकी पसंद नापसंद की भी कोई बात ना हो, तो क्या वो चीज़ सही है? उस समय में उसका विवाह किया जाना सही है? बिल्कुल नहीं। तो इन्होंने उस बाल विवाह के विरुद्ध अपनी आवाज़ उठाई कि विवाह के लिए जो निश्चित आयु है, लड़कियों की 18 वर्ष, लड़कों की 21 वर्ष, तभी उनका विवाह किया जाना चाहिए। ठीक है, उसके पहले जो भी विवाह होता है वो बाल विवाह की श्रेणी में आता है, जो पूरी तरह कानूनन तरीके से भी गलत है। तो उसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई थी। साथ ही साथ विधवा विवाह के पक्ष में भी इन्होंने अपनी बात की। विधवा विवाह क्या होता है, जैसे किसी कोई महिला है, उसके पति की मृत्यु हो गई, ठीक है, अब पूरा जीवन उस समय क्या होता था कि नहीं अब आपका चेहरा कोई नहीं देखेगा, आपको एक बंद कमरे में रहना पड़ेगा, सफ़ेद वस्त्र पहनने पड़ेंगे, आप अच्छा खाना नहीं खा सकते, आप संगीत नहीं सुन सकते, आप अपने जीवन में किसी उत्सव में नहीं जा सकते। इसका विरोध इन्होंने किया था। क्यों? क्योंकि उस स्त्री के पति की अगर मृत्यु है हुई है, अगर वो किसी बीमारी से हुई है, तो क्या पत्नी की उसमें कोई गलती है? क्या उस महिला की उसमें कोई गलती है जो वो अपना बचा हुआ जीवन जो है, शेष जीवन, वो इस तरीके से अंधकार में बिताए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये तो एक सामान्य प्रक्रिया है जीना और मरना, जिस पर किसी का कोई बस नहीं है, ऐसा इनका मानना था। तो इनका क्या कहना था कि ऐसी महिलाएं जिनके अगर पति की मृत्यु हो गई है तो जब पुरुषों को दूसरा विवाह करने की इजाज़त है तो महिलाओं को क्यों नहीं?
तो अगर ऐसी कोई महिला जिसके पति की मृत्यु हो गई है और उसकी आयु काफ़ी कम है या उसकी परिवार की आवश्यकताएं हैं तो उसका दोबारा विवाह भी किया जाना चाहिए, जो कि पूरी तरह सही है, वास्तव में भी सही है। तो ये विधवा विवाह के पक्ष में बात करते थे कि ऐसी महिलाओं को भी जीने का हक है, उन्हें भी अपने जीवन का आनंद लेने का हक है, तो उनका दूसरा विवाह किया जाना चाहिए। तो ये इसके पक्ष में भी इन्होंने अपनी बात की थी। उर्दू के एक उपन्यास जो बाद में प्रेमा नाम से हिंदी में भी छापा गया, इन्होंने उर्दू में एक उपन्यास लिखा जिसका नाम क्या था, प्रेमा, मतलब जो भी उसका उर्दू में नाम था, लेकिन हिंदी में जब उसको ट्रांसलेट किया गया तो उसका नाम प्रेमा था। इन्होंने बाल विधवाओं के सूने, नीरस और दुखद जीवन की समस्याओं को उठाया है। अब बाल विवाह जो हमने पढ़ा उसी का दूसरा परिणाम विधवा विवाह था। कैसे हुआ? बच्चों की, लड़कियों की कम उम्र में शादी कर दी, मान के चलो उनके पति की किसी मृत्यु हो गई, जीवन अधिकतम आयु उस समय 80 से 100 वर्ष हुआ करती थी। उस बेचारी लड़की जिसकी 12-13 साल में अगर शादी कर दी गई है और मान के चली उसके पति की मृत्यु हो गई है, पूरा का पूरा जीवन वो कैसे बिताएगी? कितनी चुनौतियां उसके सामने होंगी, कितनी परेशानियां उसके सामने होंगी, उन सब का सामना करने के लिए वो अकेली और उस काल कोठरी में बंद, जिसमें वो कहीं बाहर नहीं निकल सकती, रंगों को नहीं पहन सकती, अच्छा खा नहीं सकती, जीवन में कोई उत्साह में, उत्सवों में शामिल नहीं हो सकती। तो ऐसी समस्याओं को इन्होंने इस प्रेमा नाम के उपन्यास में उठाया है कि ये बिल्कुल गलत है, उस बच्ची की, उस लड़की की, उस महिला की कोई गलती नहीं है, ये तो एक नियति थी कि उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई, लेकिन उसे तो अपने जीवन जीने का हक है ना। तो यहाँ पर इस तरीके की समस्याओं को इन्होंने उठाया है। इस उपन्यास, उपन्यास यानी नॉवल में नायक एक विधवा से विवाह कर लेता है। इनके जो कैरेक्टर थे उसने क्या किया, नायक मतलब जो मेन कैरेक्टर था वो एक विधवा लड़की से विवाह कर लेता है। बाद में प्रेमचंद ने सेवा सदन उपन्यास में उपन्यास लिखा और दहेज की समस्या का विशद विवेचन किया। यानी दूसरी उस समय की समस्या जो आज तक भी कई जगहों पर समस्या के रूप में चल रही है। एक तो ये बाल विवाह थी, दूसरा विधवा विवाह का समर्थन करना, और तीसरी थी दहेज की समस्या कि विवाह में जो लड़कियों के साथ दहेज दिया जाता है स्वेच्छा से दिया गया है, ससुराल स्वेच्छा से उसको स्वीकार कर ले, अच्छी बात है। लेकिन कई परिवारों में लड़कियों को परेशान किया जाता है कि भाई आप अपने माता पिता से ये मांग के लाइए, गाड़ी लाइए, धन लाइए, गोल्ड लाइए, तो वो दहेज की श्रेणी में आता है। और इस दहेज की वजह से कई लड़ कई बार लड़कियों की जान चली जाती है, उनकी जान पर बनाती है, वो स्वयं अपनी जान दे देती हैं, परिवार की बेइज्जती होती है, तो कई तरह की, की समस्याएं आती हैं। तो एक तो दहेज है जिसे आप इंग्लिश में डाउरी भी कहते हैं, तो ये दहेज भी एक समस्या के रूप में उभर रहा था। प्रेमचंद ने उस समस्या का भी विशद विवेचन किया है, यानी इस पर भी लोगों का ध्यान डाला है, नज़र उस पर भेजी है कि भाई ये चीज़ भी एक पूरी तरह गलत है। इस तरीके से जो भी छोटी मोटी उस समय ये जो समस्याएं थी, इन पर ध्यान आकर्षित करने का कार्य किसने किया? प्रेमचंद ने किया था। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। प्रेमचंद केवल उपदेश ही नहीं देते थे। अब आपने देखा कि वो सिर्फ ये नहीं था कि बस वो बड़ी बड़ी बातें करते थे कि ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, वो स्वयं भी उसको फॉलो करते थे, बल्कि जो कुछ वे खुद कहते थे वो उसे करके भी दिखा देते थे। अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद इनकी जो बाल विवाह हुआ था, देखिए उसके भुक्तभोगी थे ये, तो उन्होंने क्या किया, बाल विवाह का विरोध किया कि भाई ये चीज़ गलत है। लेकिन जब इनकी स्वयं की पत्नी की मृत्यु हुई तो इन्होंने क्या किया, स्वयं एक कुलीन परिवार की विधवा शिवरानी देवी से विवाह किया। यानी ये स्वयं कहते थे कि विधवाओं का पुनर्विवाह होना चाहिए, तो इन्होंने भी क्या किया, जब इनकी पत्नी का देहांत हो गया तो एक कुलीन परिवार, मतलब एक अच्छे घर की एक ऐसी महिला जिनके पति की मृत्यु हो गई थी, उनसे इन्होंने विवाह कर लिया। क्या नाम था उनका? शिवरानी देवी जी नाम उनका नाम था। उनका यह वैवाहिक जीवन बहुत सुखमय रहा। क्यों सुखमय रहा होगा? एक तो मैच्योरिटी, जिस समय पहली पत्नी से इनका विवाह हुआ था ये बचपन में थे, लेकिन इस समय जब इनका ये विवाह हुआ तो एक मैच्योरिटी थी, जीवन कैसे जीना है, क्या आवश्यकताएं हैं, क्या ज़रूरतें हैं, किस प्रकार सारी चीज़ों का मैनेजमेंट करना है, उसकी अकल किस में आ गई थी, दोनों में आ गई थी, पति में भी थी और पत्नी में भी थी। तो ऐसा जीवन जिसमें दोनों लोग बुद्धि विवेक से सही चीज़ें सोच सकते हैं तो वो अच्छा ही बीतना था। बचपने का जो रिश्ता था वो बचपने ही जैसा था, लेकिन यहाँ पर क्या थी, एक मैच्योरिटी थी, एक समझदारी थी रिश्ते में। इसीलिए जो इनका वैवाहिक जीवन था वो कैसा था, बहुत सुखमय था, अच्छे से बीता। बंगाल विभाजन और उसके विरुद्ध चलाए गए आंदोलन, गुप्त क्रांतिकारी संगठन, रूस की क्रांति, जलियांवाला बाग की घटना और 1921 में महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन का प्रेमचंद के मन पर गहरा प्रभाव पड़ा। यानी जब ये अब इस अवस्था में थे उस समय कौन-कौन सी घटनाएं हुई, बंगाल विभाजन हुआ, जो डिवाइडेशन हुआ था वो चीज़ हुई, उसके विरुद्ध चलाए गए आंदोलन, यानी भारत के लोगों ने उसके विरुद्ध जो आंदोलन चलाए उसके बारे में इन्होंने किया। गुप्त क्रांतिकारी संगठन, यानी देश आज़ादी की लड़ाइयाँ लड़ रहा था उस समय, तो जो गुप्त सीक्रेट संगठन बने हुए थे आज़ादी को पाने के लिए, उसका रूस की क्रांति उसी समय हुई। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि अमृतसर में हमने कई बार भी पिछले कुछ पाठों में भी पढ़ा था, जनरल डायर ने जो गोलियां चलवा के कई निर्दोष लोगों को मार डाला था, 1919 की बात है वो, तो वो वो सब घटनाएं इनके सामने हुई थी। इन सारी घटनाओं का इनके मन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा कि भाई ये हो क्या रहा है, मेरे देश जहाँ पे सुख और शांति होनी चाहिए वो बस इन समस्याओं में उलझा पड़ा है। तो इनके मन पर इन सब चीज़ों का बहुत प्रभाव पड़ा। साथ ही साथ महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया असहयोग आंदोलन क्या था, अंग्रेजी नीतियों के खिलाफ जो आंदोलन चलाए गए थे तो वो महात्मा गांधी के द्वारा चलाए गए थे, तो उसका भी इनके मन पर बहुत प्रभाव पड़ा। प्रेमचंद ने अन्याय का विरोध करने का निश्चय किया। अब इन्होंने ठान लिया कि मुझे जो गलत हो रहा है उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। उस समय वे गोरखपुर विद्यालय में निरीक्षक थे। निरीक्षक मतलब एग्जामिनी जो से कहा जाता है, वहाँ पर स्कूलों का निरीक्षण वगैरह करने जाते थे, मतलब एक अच्छी पोस्ट पर ये पहुँच चुके थे। गांधी जी के आवाहन पर, आवाहन यानी बुलावे पर, प्रेमचंद ने सरकारी नौकरी से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा दे दिया मतलब गवर्नमेंट जॉब थी जो, उसके साथ कई इनके पास नियम कायदे कानून थे कि आप एक सरकारी नौकरी में रहते हुए आप ये आंदोलन नहीं कर सकते, ये धरना नहीं दे सकते, ये प्रदर्शन नहीं कर सकते, इस रैली में नहीं जाएंगे। तो ये बहुत सारी बाउंडेशंस थी उनके पास गवर्नमेंट जॉब के साथ। तो उन्होंने क्या किया, अपनी सरकारी नौकरी से इस्तीफा मतलब कि रेजिग्नेशन दे दिया कि भाई अब मैं सरकारी आदमी नहीं हूँ, अब तो मैं जो चाहूँ वो कर सकता हूँ, एक आम आदमी बन गए। कानपुर, वे कानपुर के मारवाड़ी विद्यालय में अध्यापक हो गए और वहाँ से रेजिग्नेशन देकर एक नॉर्मल किसी स्कूल में वहाँ पर ये अध्यापक हो गए। आर्थिक संकट में तो वे जीवन भर रहे, पर सरकारी नौकरी छोड़ने के बाद उनकी जो कठिनाइयाँ थीं वो और भी बढ़ गईं। यानी फाइनेंशियली तो ये शुरू से ही काफ़ी वीक थे, लेकिन ये गवर्नमेंट जॉब करते करते स्थितियां थोड़ी अच्छी होती उनकी, लेकिन त्यागपत्र देने के बाद यानी इस्तीफा देने के बाद, रेजिग्नेशन देने के बाद जो इनकी कंडीशन थी वो और भी ज़्यादा खराब हो गई। लखनऊ जाकर वे मर्यादा और माधुरी, ये दो समाचार पत्रिकाएं हैं, मैगजीन्स थी, मर्यादा और माधुरी पत्रिकाओं का संपादन करने लगे, उनकी एडिटिंग का काम वहां पर ये करने लगे। इस बीच उन्होंने बहुत सारी कहानियां और उपन्यास लिखे, जो कि कहानियां अनेक पत्र पत्रिकाएं जो उस समय मैगजीन्स निकलती थी उसमें छपने लगी, जिसके कई संग्रह प्रकाशित हुए। कई ऐसी कहानियां थी जो पार्ट वाइज थी, पार्ट वन पार्ट टू ऐसे करके थी, तो वो सब भी प्रकाशित हुए। किंतु लेखन कार्य से उन्हें उतना नहीं मिलता था कि उनकी गृहस्थी सुख से चल सके। मतलब किसी चीज़ का राइटर होने से उनको इतना फाइनेंशियली पैसा उनके पास नहीं होता था कि जो घर गृहस्थी थी वो आराम से चल सके। अब घर गृहस्थी में कितने सारी चीज़ें होती हैं, आप भी अपने घर में अगर आपका भी घर का बजट आपने देखा हो तो भाई राशन भी चाहिए, पानी का बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल, और भी दुनिया भर के खर्चे, गाड़ी वाहन के खर्चे, बच्चों की फ़ीस, बच्चों की पढ़ाई, बच्चों की दवाई, खुद की दवाइयाँ, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो जीवन जीने के लिए आवश्यक होती हैं। लेकिन इनको लेखन से इतना पैसा नहीं मिलता था कि इनके रोज़मर्रा के जो काम हैं वो आसानी से हो सकें।
उनकी रचनाएं तो लोकप्रिय हुई, यानी जो वो कहानियां किससे लिखते थे वो बराबर से पॉपुलर हो रहे थे, वो तो प्रसिद्ध हो रहे थे और बिक भी खूब रहे थे, परंतु उन उसका सारा लाभ रचनाओं के प्रकाशक हड़प जाते थे। यानी कहानी ये लिखते थे, लेकिन जो लोग उसे प्रिंट करते थे, जो बेनिफिट होता था वो लोग वो ले जाते थे। यानी इनको लेखन का, बस सिर्फ लेखन का उनको पैसा मिलता था, बाकी जो लोकप्रियता थी वो मिलती थी, लेकिन जो पूरा पैसा है उसका जो बेनिफिट होता था वो कौन ले लेता था? जो पब्लिशर जिन्हें हम कहते हैं, जो पुस्तकें छापने का काम करते हैं, वो लोग उस फायदे को रख लेते थे। तो इन तक वो फायदा नहीं आ पाता था, जिस कारण ये फाइनेंशियली परेशान रहते थे। प्रेमचंद्र पर गांधी जी की विचारधारा का गहरा प्रभाव था। गांधी जी की सोच और विचार का इन पर बहुत असर था। गांधी जी के व्यापक दृष्टिकोण का लौकिक पक्ष प्रेमचंद के उपन्यास में इस प्रकार उभर कर आया कि वे सामान्य जनता के लिए सहज ही ग्राह्य हो गया। यानी गांधी जी के थॉट जो थे, जो विचार थे, उसका प्रेमचंद पर इतना असर हुआ कि प्रेमचंद अपनी रचनाओं में वो चीज़ें लिखने लगे और जो लोग उन्हें पढ़ते थे वो इजीली उनको एक्सेप्ट कर लेते थे। मतलब ये लाइन का अर्थ आपको समझ में आ गया कि सामान्य जनता के लिए वह सहज ही ग्राह्य हो गया। यानी गांधी जी के जो सोच विचार थे वो घुमा फिरा के इस तरीके से अपनी रचनाओं में लिखते थे कि लोग उनको आसानी से एक्सेप्ट कर लेते थे, लोगों को समझ में आ जाता था। अंग्रेज़ों की नीति के कारण उनके युग में वर्ग संघर्ष आरंभ हो गया था। अंग्रेज तो बस एक ही चीज़ चाहते थे, फूट डालो और शासन करो, डिवाइड एंड रूल। तो वो क्या करते थे, अंग्रेज़ों की नीति यानी जो पॉलिसी थी उसमें वर्ग संघर्ष, मतलब लोगों को देखो जब हम एक होकर रहेंगे तो किसी को भी हमें तोड़ना बहुत मुश्किल होगा, है ना। लेकिन अगर हम अलग-अलग हो जाएंगे तो हमारी शक्तियां क्या हो गई, डिवाइड हो गई, बट गई हमारी शक्तियां, तो किसी को भी हम पर हमला करना या हमें तोड़ना आसान हो जाएगा। आपने वो गट्ठर वाली कहानी सुनी होगी बचपन में, लकड़ियों का गट्ठर वाली, तो ठीक वैसी ही स्थिति। अगर कोई परिवार या देश के लोग आपस में मिलकर रहते हैं तो उनको तोड़ना बहुत मुश्किल है, लेकिन ऑलरेडी वो अगर बटे रहेंगे अलग-अलग चीज़ों में तो उनको तोड़ना तो बहुत आसान है। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया, वर्ग संघर्ष बना दिया। किसानों और जमींदारों के बीच संघर्ष हो रहा था। किसान क्या चाहते थे, जो जमींदार थे जिनकी ज़मीनें थी और किसान ज़्यादा मेहनत करता था, तो किसानों को मेहनत के बाद भी कम मूल्य मिल रहा था, लेकिन ज़मींदार सारा का सारा मूल्य उनका हड़प रहे थे। तो उनके बीच में भी काफ़ी सारे विवाद चल रहे थे। मजदूर मिल मालिकों से अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे थे, यानी मजदूर मेहनत करते लेकिन जो फायदा है वो कौन ले जाते, मिल मालिक यानी फैक्ट्री के मालिक ले जाते। तो मजदूर वर्ग भी परेशान था, यहाँ किसान परेशान, यहाँ मजदूर परेशान, यानी ज़्यादा मेहनत करने वाला व्यक्ति अपनी मेहनत का सही मूल्य नहीं पा रहा था और वो परेशान हो रहे थे। ठीक है, और साथ ही निर्धन श्रमिक पूंजीपतियों का विरोध कर रहे थे। निर्धन श्रमिक यानी जो गरीब मजदूर थे, जिनके जो रोज के पैसे पर निर्भर थे, वो उन लोगों से संघर्ष कर रहे थे जो उन्हें मेहनत का पैसा देने वाले थे। मेहनत बेचारे वो गरीब लोग कर रहे थे, लेकिन उसका जो फ़ायदा है वो पूंजीपति लोग उठा रहे थे। पूंजीपति यानी जिनके पास पैसा था उनका पैसा बढ़ता जा रहा था, लेकिन जिनके पास पैसा नहीं था वो बेचारे जहाँ थे वो वहीं बने थे और गरीब वो होते जा रहे थे। तो इस प्रकार के संघर्ष किस किस के बीच में चल रहे थे? किसान और जमींदार के बीच, निर्धन श्रमिक और पूंजीपति के बीच, और साथ ही साथ मजदूर का मिल मालिकों के साथ संघर्ष चल रहे थे। यानी कोई किसी से खुश नहीं था, हम आपस में ही लड़े भिड़े जा रहे थे। और हरिजन जातियां सवर्णों के अत्याचार का शिकार थीं। उस समय जो हमारा समाज था वो चार लोगों में बटा हुआ था। सबसे ऊपर थे ब्राह्मण थे, फिर क्षत्रिय थे, फिर वैश्य थे और शूद्र थे। तो शूद्र जातियां यानी कि जो हरिजन लोग थे वो क्या कर रहे थे, सवर्ण यानी जो ऊंची जाति के लोग थे वो उनको कहते थे कि भाई आप यहाँ मत आओ, आप इस कुएं का पानी मत पियो, आप इस मंदिर में नहीं जा सकते, आप इस स्थान पर नहीं जा सकते। तो वो बेचारे वहाँ पर परेशान हो रहे थे। तो कुल मिला के हमारे ही लोग हमारे ही लोगों के द्वारा परेशान थे। ठीक है, ये एक क्या कहलाती है समस्या जो अंग्रेज़ों ने की, वर्ग संघर्ष जिसकी बात मैंने आपसे की, वो अंग्रेज़ों के कारण ये सारे कंट्रोवर्सी हमारे ही लोगों की हमारे ही लोगों को दी जा रही थी, यानी हम ही हमारे लोगों को परेशान करने में लगे हुए थे। इन संघर्षों के कारण अनेक समस्याएं उत्पन्न हो गईं। इनका समाधान यानी कि इनका उपाय करने के लिए समाज सुधार की आवश्यकता थी, लोगों को अवेयर करने की आवश्यकता थी, जागरूक करने की आवश्यकता थी। तो अब ये बीड़ा किसने उठाया? प्रेमचंद ने उठाया। तो समाज सुधार के लिए जो आवश्यकता थी, ऐसे समय में प्रेमचंद ने अपने उपन्यासों के द्वारा समाज सुधार का कार्य आरंभ कर दिया। मैंने आपसे कहा ना, लड़ने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम युद्ध भूमि में ही जाएं, किसी सुधार के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम फील्ड में जाकर ही काम करें। कुछ ऐसे काम जिन्हें बैक स्टेज वर्क भी हम कहते हैं, ऐसे भी काम होते हैं जिनसे हम फ्रंट पे नहीं दिख रहे हैं लेकिन हम अपना बेस्ट काम वहाँ कर सकते हैं। तो प्रेमचंद ने भी क्या किया, ऐसे उपन्यास लिखे जिसमें इन्हीं समस्याओं के बारे में बात की। अब लोगों ने क्या किया, उनको पढ़ा और पढ़ते समय उनको वो बात समझ में आई कि हाँ ये बात तो सही लिखी है। तो कलम की ताकत से प्रेमचंद ने ये समाज सुधार की मुहिम शुरुआत की। तो इन्होंने उपन्यास के द्वारा समाज सुधार का काम आरंभ कर दिया। प्रेमचंद मेहनत मजदूरी करने वाले इस विशाल जन समुदाय के पक्षधर बने। वो किसके सपोर्टर बन गए? वो लोग जो ज़्यादा मेहनत करते हैं लेकिन उन्हें उनके काम का सही मूल्य नहीं मिलता। उनको किस चीज़ की आवश्यकता थी? सपोर्ट करने वालों की, क्योंकि उनके खिलाफ उनके लिए आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं था। तो प्रेमचंद उन लोगों की आवाज़ बने जो मेहनत मजदूरी करके अपनी पेट भरते थे लेकिन उनको उनकी मेहनत का सही मूल्य नहीं मिलता था। ठीक है, उन्होंने अपनी रचनाओं में निर्धन की चित्कार को मुखर बनाया, यानी उन्होंने जो रचनाएं लिखी, जो उपन्यास कहानियाँ लिखी, उसमें निर्धन की चित्कार मतलब जो गरीब लोगों थे उनकी आवाज़ को ऊपर लाने का प्रयास किया। उनके जीवन के चरित्र अंकित किए, उनकी समस्याओं पर विचार किया और कठिनाइयों का हल सुझाया। अब अगर वो किसी से कहते कि भाई फलाना ये इस बात से परेशान है, आप ये करो, तो लोग कहते हैं आप क्यों बोल रहे हैं, आपको क्या करना है। लेकिन इन्होंने क्या किया, लिखने के लिए स्वतंत्र थे। ऐसी रचनाएं की जिसमें किसी गरीब व्यक्ति की किसी ने मदद की, सहायता की, तो लोग उससे क्या होने लगे, मोटिवेट होने लगे, प्रभाव पड़ने लगा लोगों को कि हाँ इन लोगों को सहायता की आवश्यकता है, ये जो मेहनत कर रहे हैं इसका सही मूल्य इन लोगों को मिलना चाहिए। तो प्रेमचंद किसकी आवाज़ बन गए, उन मेहनतकश लोगों की आवाज़ बन गए जिन्हें मेहनत करने के बाद भी सही मूल्य नहीं मिलता था। अब प्रेमचंद उनकी आवाज़ बनकर उभर कर सामने आए और उनकी समस्याओं को लोगों के सामने लाए कि भाई इनकी मेहनत का पैसा लेके आप कुछ नहीं कर सकते, आपको उन बेचारे गरीबों की मेहनत का सही मूल्य देना चाहिए। उनकी रचनाओं से हमारे समाज सुधारक प्रेरणा प्राप्त करते रहे। जो वो लिखते थे उसे पढ़कर समाज में एक जो मानवीय भावना है उसका विकास हुआ, मॉरलिटी का विकास हुआ, ह्यूमैनिटी का विकास होने लगा। ठीक है, इनके द्वारा रचित उपन्यास में किसानों का अपने अधिकारों के लिए लड़ने के लिए तैयार हो जाना राष्ट्रीय जागृति का संदेश था। अगर अब उस समय अंग्रेजों का शासन था, ठीक है, ये अगर लोगों को इकट्ठा करते कि भाई आप आवाज़ उठाओ, तो अंग्रेज सरकार क्या करती, इन पर जुल्म करने लगती, इन्हें जेल में डाल देती कि भाई आप ज़्यादा हीरो बन रहे हैं। तो इन्होंने क्या किया, अपने उपन्यासों में लिखना शुरू किया, लोगों ने पढ़ना शुरू किया और पढ़कर लोगों ने क्या कहानी से सीख ली कि इनके उपन्यास में जो किसान थे वो क्या कर रहे थे, अपने हक के लिए आवाज़ उठा रहे थे। तो इनडायरेक्टली इन्होंने बताने की कोशिश की कि जब मेरे उपन्यास का कैरेक्टर ऐसा कर रहा है तो वास्तव जीवन में किसानों को क्या करना है, अन्याय के खिलाफ आवाज़ बढ़ानी है। समझ में आ रहा है आप लोगों को कि मैसेज कैसे देना शुरू किया इनने, है ना, अपनी किताबों के माध्यम से, उपन्यास के माध्यम से दिया। ऐसे ही एक रंगभूमि नाम का जो इनका उपन्यास है उसमें क्या किया, जीवन के सभी पक्षों का विशद विवेचन किया, मतलब ओवरऑल लाइफ कैसी होनी चाहिए उसके बारे में भी। रंगभूमि यानी मंच, है ना, किसी काम का मंच जो आपके एनुअल फंक्शन का मंच होता है जिसमें बहुत सारे रंग दिखाए जाते हैं। तो रंगभूमि नाम के उपन्यास में भी इनने पूरी लाइफ के बारे में कि क्या-क्या एक लाइफ में हम सर्वाइव करते हैं उसके बारे में बताया है। उनका सूरदास तो रंगभूमि का एक ऐसा खिलाड़ी है जिसने कभी हार नहीं मानी और जब हारा तो भी हंसता ही रहा। यानी जो उनकी उपन्यास था रंगभूमि, उसका जो मेन कैरेक्टर था वो कैसा था, जीवन में कभी हार नहीं मानने वाला था। तो इनने अपने उपन्यास के माध्यम से लोगों को क्या मैसेज दिया कि आप भी कभी हार ना माने, और कभी बाई चांस हारा भी तो हंसता ही रहा। अगर आप हार भी गए हैं तो हिम्मत मत खोइए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, क्योंकि हंसना और मुस्कुराना आपको क्या देगा, इनर एनर्जी देगा, आपको ऊर्जा और उमंग उत्साह देगा।
तो अपने कैरेक्टर के माध्यम से इन्होंने लोगों को मैसेज दिया कि पहली बात तो हार और जीत कोई मायने नहीं रखती है। अगर आप जीतते हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन हार गए हैं तो भी हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, जीवन में दुखी ना हो। तो अपने उपन्यास के माध्यम से इन्होंने लोगों को ये मैसेज देने के काम किए। न्याय, प्रेम और सत्य भक्ति के कारण उनकी हार भी जीत बन जाती है। अगर आप न्याय की से चलते हैं, प्रेम से चलते हैं, सत्य पर भरोसा करते हैं, ईश्वर की भक्ति करते हैं, तो आपकी हार भी किसमें बदल जाएगी? जीत में बदल जाएगी। इनके अगले उपन्यास, अभी तो एक हमने रंगभूमि के बारे में देखा, अब दूसरा उपन्यास है कर्मभूमि। इसमें इन्होंने क्या लिखा, देखिए इनका हर जो उपन्यास था ना वो एक मैसेज देने का काम कर रहा था। आप अभी भी पढ़ेंगे इन उपन्यासों को तो आपको मजा आने वाला है। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि अब इन्होंने रंगभूमि के बाद कर्मभूमि उपन्यास लिखा, जिसमें दलित किसानों और मजदूरों की मूक वाणी का स्वर है। दलित किसान यानी वो किसान जो लगातार आंधी, सर्दी, गर्मी, बरसात में मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उनके साथ जीवन में कुछ अच्छा नहीं हो रहा, तो उनका वर्णन किया है इस कर्मभूमि में। देखो कर्मभूमि नाम से भी है कि जो हमारा काम है उसकी भूमि के बारे में लिखा है ना, कर्मभूमि। और मजदूरों की मूकवाणी यानी जो मजदूर बेचारे मेहनत कर रहे हैं लेकिन किसी के सामने अपना मुंह नहीं खोल पा रहे हैं, उनकी आवाज़ बनकर उनके बारे में भी इस उपन्यास में उन्होंने लिखा। इसमें देश की जागृति और सजीवता के चित्र देखने को मिलते हैं। देश में जागृति कैसे आए, इसके बारे में उन्होंने इन उपन्यासों में बताया है। अब आपको समझ में आ रहा है कि अपने लेखन के माध्यम से हम समाज को कैसे बदल सकते हैं, है ना। तो ऐसा साहित्य, ऐसे उपन्यास इन्होंने लिखे कि उसके माध्यम से इन्होंने लोगों की सोच बदलने का काम किया। तो मैंने आपको जो बताया ना कि युद्ध सिर्फ युद्ध भूमि में जाके नहीं लड़ा जाता है, तो ये अपनी कलम के माध्यम से युद्ध यहाँ पर लड़ रहे थे, लोगों को बदलने का काम कर रहे थे, उनकी सोच को पॉजिटिव करने का काम कर रहे थे। प्रेमचंद का अंतिम उपन्यास, अब यहाँ पर अंतिम उपन्यास की बात कर रहे हैं। गोदान तो देश की तात्कालीन परिस्थितियों का स्पष्ट दर्पण है, ठीक है। यानी एक इन्होंने जो उपन्यास अंतिम लास्ट उपन्यास लिखा गोदान, उसमें जो उस समय की, उस समय जिस समय की ये बात चल रही है उस समय सिनेरियो में जो भी समस्याएं थी उन सब का वर्णन उसमें कर दिया है उन्होंने। तो अगर आप पढ़ेंगे इनका ये उपन्यास तो आप पाएंगे कि उस समय कौन-कौन सी परिस्थितियां थीं, कैसी-कैसी स्थितियां थीं, वो सारा का सारा वर्णन आपको इस गोदान नाम के उनके उपन्यास में मिल जाएगा। भारतीय नारी के आदर्शों का चित्रण कर रहे प्रेमचंद ने इस उपन्यास में भारतीय संस्कृति के प्रति अपनी आस्था व्यक्त की है। इस उपन्यास के माध्यम से उन्होंने बताया है कि हम जिस देश के रहने वाले हैं ये देश सभ्यता और संस्कृति का देश है। यहाँ पर भारतीय नारी की क्या स्थिति होनी चाहिए, भारतीय सभ्यता क्या थी, संस्कृति क्या थी, वो सब चीज़ों का बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है।
उनके सेवा सदन, ये उपन्यासों के नाम हैं, सेवा सदन, गबन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, कर्मभूमि, गोदान जैसे उपन्यास एक के बाद एक प्रकाशित हुए, क्योंकि वो पॉपुलर हो रहे थे, लोग उनको पढ़ना पसंद कर रहे थे, तो एक के बाद एक फटाफट से उपन्यास आते जा रहे थे। उन्होंने सैकड़ों कहानियां भी लिखी हैं। ये तो उपन्यास मतलब एक बड़ी रचना होती है, है ना, काफ़ी बड़ा, एक इतनी मोटी सी किताब होती है जिसमें काफ़ी लंबी स्टोरी होती है, और कहानियाँ तो आपको पता ही है कि छोटी-छोटी होती हैं। तो इन्होंने सैकड़ों कहानियाँ भी लिखी हैं। इनकी जो सारी कहानियाँ हैं वो मानसरोवर के नाम से आठ भागों में प्रकाशित हैं, यानी मानसरोवर एक, उसमें कुछ कहानी, फिर मानसरोवर दो, उसमें कुछ कहानियाँ, मानसरोवर तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ऐसे करके उसमें एडिशन अलग-अलग हैं, उसमें बहुत बहुत सारी कहानियाँ छपी हुई हैं। ये अभी भी आपको अपने स्कूल की लाइब्रेरी या किसी भी पुस्तकालय में मिल जाएंगी। प्रगतिशील आंदोलन का नेतृत्व करते हुए उन्होंने हंस और जागृति पत्रिकाओं का संपादन भी किया। इसके पहले भी हमने पढ़ा था कि माधुरी और एक मर्यादा नाम की पत्रिका का संपादन किया था इन्होंने। अब यहाँ पर हंस और जागरण नाम की पत्रिकाओं का भी संपादन किया, इसके भी एडिटर बन गए। ये पत्रिकाएं क्या करती थीं? ये पत्र पत्रिकाएं भी लोगों को जागरूक करने का कार्य करती थीं। देखिए उस समय सोशल मीडिया इतना नहीं था, जो प्रिंट मीडिया था उस समय, यानी किसी से अगर कोई मैसेज करना है, बात करनी है, किसी को संदेश देना है, तो ये पत्र पत्रिका समाचार पत्रों को लोग पढ़ा करते थे, उसी के माध्यम से अपनी बात को कह सकते थे। तो इस प्रकार ये दोनों पत्रिकाओं का संपादन भी इन्होंने ही किया था। इन पत्रिकाओं में नए प्रगतिशील कवियों की रचनाएं छापकर प्रेमचंद उन्हें प्रोत्साहन देते थे। एक महान व्यक्तित्व की पहचान है कि वो खुद आगे नहीं बढ़ रहे थे, औरों को भी आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे। तो जो इनकी हंस और जागरण पत्रिका थी उसमें ये क्या करते थे, जो नए प्रगतिशील कवि, जो नए लोग आगे आ रहे थे अपनी उस समय लोगों को जागरूक करने के लिए, उनको मौका देते थे। वो जो कविताएं लिखते थे, कहानियाँ लिखते थे, उनको उस पत्र पत्रिका में ये स्थान देते थे, यानी उसमें उनकी पत्रिकाओं में ये सारी चीज़ें छापी जाती थीं। आर्थिक कठिनाइयों के कारण ये पत्रिकाएं अधिक समय तक नहीं चल सकी, मतलब कुछ फाइनेंशियल इश्यूज आए, प्रिंटिंग में आए होंगे या छपाई के कार कारखानों वगैरह में जो भी दिक्कतें आई हों, तो उसके कारण ये पत्रिकाएं ज़्यादा समय तक नहीं चल पाई, यानी कुछ ही दिन इनके एडिशन प्रिंट हुए और उसके बाद वो बंद हो गई। जीवन के अंतिम दिनों में वे भाषा की समस्या को सुलझाने में लग गए। यानी क्या समस्या? उनका कहना था कि हिंदी और उर्दू को एक दूसरे से अलग करके दो कोठरियों में इस तरीके से बंद नहीं किया जा सकता कि एक दूसरे से उनका कोई संबंध ही ना रहे। यानी हम हिंदी उर्दू को अलग-अलग दो भाषा नहीं कह सकते, वो आपस में सब भाषाएं कहीं ना कहीं मिक्स हैं, है ना। अभी जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ, जाने कितने शब्द मैंने उर्दू भाषा के सहज ही प्रयोग कर लिए होंगे, आप भी अपनी भाषा में कोई ना कोई ऐसे शब्द प्रयोग कर सकते हैं। तो क्या कहना चाहते हैं कि हम भाषाओं को अलग-अलग नहीं कर सकते हैं और ना ही हमें ऐसा करना चाहिए, है ना। आगे देखते हैं।
ऐसा करने से दोनों ही भाषाओं का विकास रुक जाएगा। अगर कोई कहे नहीं मैं तो सिर्फ हिंदी में बात करूंगा, मैं उसमें एक भी अदर भाषा का शब्द नहीं बोलूंगा, तो भी गलत है, ठीक है। लेकिन अगर हम आ, मिक्सिंग में बात करते हैं, कभी उर्दू का कोई शब्द ले लिया, अरबी का ले लिया, फारसी का ले लिया, संस्कृत का ले लिया, तो हमारी तो पूरी हिंदी इसी तरीके की है। जैसे कोई देश में बहुत सारी संस्कृति मिक्स हो जाती है, वैसे ही हमारी हिंदी भाषा में जाने कितने शब्द हैं जो तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज भाषा के हैं और वो सामान्य रूप से हिंदी में बातचीत के दौरान प्रयोग किए जाते हैं। तो हिंदी तो वैसी ही भाषा है। ऐसा ना करने से क्या होगा, भाषाओं का विकास रुक जाएगा, व्यक्ति बंध जाएगा कि मुझे सिर्फ अपनी बात इसी भाषा में करनी है, जबकि शब्दों का प्रयोग तो सहज है, वो जिस भाषा का प्रयोग करके अपनी बात कहना चाहें वो कह सकते हैं। अपने इन विचारों को स्थापित करने के लिए प्रेमचंद ने बड़ी भागदौड़ की, पर हिंदुस्तानी भाषा का उनका स्वप्न साकार नहीं हो सका। उनका स्वास्थ्य कुछ दिन पहले से ही खराब चल रहा था, यानी एक जब तक हम ये पाठ हमने पढ़ा इनके उपन्यास, तब तक धीरे धीरे इनकी उम्र भी बढ़ी, तो उम्र बढ़ने के साथ क्या हुआ, उनका जो स्वास्थ्य पहले से ही खराब था, इस भागदौड़ ने उनको और थका डाला। क्या किया होगा इन्होंने, कई सभाओं में, सम्मेलनों में जाना, हर जगह जाके प्रचार प्रसार करना, भाषण देना, वक्तव्य देना, अपनी बात को कहना, तो इस भागदौड़ की ने क्या किया, उनकी तबीयत को और भी ज़्यादा खराब कर दिया। इतना थका डाला कि वे बीमार पड़ गए और उनके पेट में जख्म हो गए। अब उस समय पेट में जख्म शायद अल्सर भी कहलाता हो या फिर पेट में जख्म हो गए हैं, कुछ घाव तरीके के हो गए, जिसका बहुत इलाज किया गया पर कोई लाभ नहीं हुआ। 8 अक्टूबर 1936 को, यानी स्वतंत्रता के पहले ही, एक प्रातःकाल वे सदा के लिए सो गए, यानी इस महान व्यक्तित्व का जीवन का अंत हो गया, उनका देहावसान हो गया। तो प्रेमचंद के बारे में हमने जितना आज पढ़ा, मुझे लगता है कि इतनी जानकारी आपके लिए होना बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि हिंदी साहित्य की जितनी भी आप पुस्तकें पढ़ेंगे, है ना, अभी या अन्य आप अपनी अन्य कक्षाओं में कोई ना कोई पार्ट में इनकी कहानियाँ ज़रूर होती हैं। इस समय भी अगर आप देखें तो आपकी कोई ना कोई एक एक आध कहानी ज़रूर होगी महान व्यक्तित्व में, तो आप उन्हें पढ़ ही रहे हैं। कक्षा आठ में, नौ में, दस में हमेशा इनकी एक ना एक कहानी आप पढ़ने वाले हैं। बल्कि कॉलेज में भी अगर आप अपनी ग्रेजुएशन डिग्री में भी अगर आप हिंदी विषय लेंगे तो निश्चित रूप से उसमें कोई ना कोई एक साहित्यकार आपको पढ़ना होता है, तो प्रेमचंद तो उसमें सबसे ज़्यादा लोकप्रिय हैं, है ना। तो यहाँ पर जो हमने जाना प्रेमचंद के बारे में, वे बेहद आवश्यक था। साथ ही साथ आज हम एक ऐसे महान व्यक्तित्व के बारे में हमने जाना है जिनका पूरा का पूरा जो जीवन था।
वो सिर्फ किस में निकल गया? समाज सेवा, राष्ट्र सेवा, देश सेवा में निकल गया। पहले साहित्य रचना करके उन्होंने जीवन को बदलने का प्रयास किया, फिर जब वो नहीं हुआ तो ग्रामीणों की समस्या को अपने लेखन के माध्यम से सामने लेकर आए। समस्याएं जब तक सामने नहीं आएंगी उनके उपाय कैसे ढूंढे जाएंगे? ये आइडिया दिया प्रेमचंद ने कि मैं अपनी कलम के माध्यम से समस्याओं को उजागर कर रहा हूँ, उनके समाधान बता रहा हूँ। अब लोगों को क्या है, सिर्फ साहित्य पढ़कर बदलने की आवश्यकता है। और अगर ये प्रयास नहीं किए जाते तो शायद उन गरीब मजदूर वर्ग की जो समस्याएं थी वो कभी सामने नहीं आ पाती, वो वहीं दब कर रह जाती। लेकिन आज इनका जो प्रभाव था उसके कारण चाहे बाल विवाह हो, विधवा विवाह हो, अछूतों का उद्धार हो, शिक्षा व्यवस्था हो, नारियों का स्थान हो, इन सारे ही चीज़ों पर बहुत विशेष कार्य किए हैं और उन सारे विशेष कार्यों का जो मेन योगदान है वो प्रेमचंद जी को, उसका श्रेय जो है वो प्रेमचंद जी को जाता है। प्रेमचंद के साहित्य में एक और विशेष बात है कि उनके साहित्य में हमेशा नारियों को बहुत ही सम्माननीय स्थान दिया है। यानी वो नारियों की जो सुरक्षा है, नारियों की शिक्षा है, नारियों का जो समाज में स्थान है, उसके भी प्रबल पक्षधर थे कि नारी एक सम्मान की चीज़ है और आपको हर हाल में उनको सम्मान देना है। तो ऐसे महान व्यक्तित्व के बारे में आज हमने जाना है। इस पाठ को आपने बहुत अच्छे से आत्मसात किया होगा, ऐसा मेरा भरोसा है। कहीं अगर कोई उलझन लग रही है, परेशानी लग रही है, कोई बात समझ में नहीं आ रही तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। और मैग्नेट ब्रेन का जो आपके लिए जीवन लक्ष्य है, हमारा जो लक्ष्य बन चुका है वो यही है कि हम अपने भारत के बच्चों को हर एक बात उनके लेवल पे जाके उनके समझ में आने तक समझाएं। तो आप भारत के number one platform magnet brains को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, इसीलिए सब कुछ बहुत अच्छे से सुनिए, समझिए, जानिए, क्योंकि इन्हीं बातों से हम अपने भारत को जान पाएंगे। ठीक है, तो रिवाइज करिए इस पार्ट को, पढ़िए, साथ ही साथ magnet brains के वीडियोस देखते रहिए, क्योंकि यहाँ तो खजाना छुपा हुआ है। सीबीएसई इंग्लिश मीडियम हो, हिंदी मीडियम हो, बिहार बोर्ड, UP Board, आने वाले समय में और भी अधिक सारे बोर्ड, साथ में साथ एमपी बोर्ड, इन सारी चीज़ों के ढेरों हर विषय के हर कक्षा के वीडियोज़ यहाँ पर उपलब्ध हैं। और सबसे खास बात है कि पूरी तरह निःशुल्क हैं। यहाँ पर किसी तरीके का कोई सब्सक्रिप्शन लेने को नहीं कहा जाता, दो वीडियो के बाद अन्य वीडियो किसी प्रकार से चार्ज नहीं किए जाते, यानी पूरी की पूरी शिक्षा हासिल कर सकते हैं आप पूरी तरह निःशुल्क। तो इसका लाभ उठाइए, खूब पढ़िए, खूब आगे बढ़िए। साथ ही साथ प्रतियोगी परीक्षाएं जो आप आने वाले समय में देंगे, अभी तो आप कक्षा 7 में हैं, धीरे धीरे आप प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी खुद को तैयार करिए। N T S C, C U T जैसे एग्जाम्स के लिए आप अपने आप को तैयार कर सकते हैं। स्पोकन इंग्लिश के लिए भी यहाँ पर काफ़ी सारा मटेरियल मौजूद है। हमारे साथ बने रहने के लिए, दूसरों को जोड़ने के लिए आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम की मदद ले सकते हैं। बुक्स और ई बुक्स के कलेक्शन के लिए भी यहाँ पर बहुत सारी साइट मौजूद हैं जिसमें आप संपर्क करके हमसे बुक्स और ई बुक्स का कलेक्शन भी यहाँ से ले सकते हैं। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर तो आप कर ही रहे हैं, और इस बस मुहिम को आगे बढ़ाते चलिए क्योंकि आपका सहयोग बहुत ज़रूरी है। तो पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, लोगों का सहयोग करते रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में इस पाठ के प्रश्नोत्तर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।